राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में लूटपाट की घटनाएं जैसे आम हो गई है। ताज़ा मामला दिल्ली के शक्तिनगर रूपनगर इलाके की है, जहां शनिवार 14 जनवरी को सरेआम दो बाइक सवार चार लोगों ने एक 42 वर्षीय व्यक्ति के बाहिने हाथ में गोली मारकर लूटपाट की थी। रिपोर्ट्स के मुताबिक शख्स से बंदूक की नोक पर पाँच लाख रुपए लूटे गए हैं। इस पूरी घटना का सीसीटीवी वीडियो सामने आया है। सीसीटीवी फुटेज में साफ देखा जा सकता है कि कैसे बाइक सवार चार लोगों ने सरेआम चलती सड़क पर एक शख्स को पैर में गोली मारी और उसके साथ लूटपाट की। दिल्ली पुलिस ने घटना पर अपडेट देते हुए कहा है कि पीड़ित शख्स हनी कालरा को दाहिने पैर में चोट लगी थी और पाँच लाख रुपए लूट लिए गए थे, जो उन्हें अपने ग्राहक से भुगतान के रूप में मिले थे। हनी कालरा को बहादुरगढ़ रोड सदर बाजार से शालीमार बाग इलाके में उनके एक ग्राहक ने पैसे दिए थे। फिलहाल हनी कालरा अस्पताल में एडमिट है। दिल्ली पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। हनी कालरा कीर्तिनगर में प्लास्टिक के दानों के एक व्यापारी की दुकान पर काम करते हैं। ग्राहक से पैसे मिलने के बाद वे अपनी मोटरसाइकिल से कार्यालय लौट रहे थे। सामने आए सीसीटीवी फुटेज में देखा जा सकता है कि दो बाइक पर सवार चार लोग एक शख्स का पीछा कर रहे हैं और उसे ओवरटेक करके रोक लेते हैं। फिर आरोपी चलती सड़क किनारे हनी कालरा के साथ मारपीट करता है। उसके बाद दाहिने पैर में गोली मार देता है। उसके बाद सारे सामान और रुपए लूट कर भाग जाता है। ये सारी घटना सबके सामने हो रही थी और सड़क पर लोग बिना कुछ बोले चलते जा रहे थे। इसी बीच जब एक कार सवार ने बदमाशों का विरोध करने के लिए कार रुकी तो उन्होंने कार चालक पर ही पिस्तौल तान दी, जिसके बाद कुछ और आते हैं और बदमाश सब कुछ लूट कर भाग जाते हैं।